देखिए पॉलिटिकल एजेंडा को अगर थोड़ा सा साइड में रख देते हैं और सिर्फ इस फिल्म का जो मेक है बस उसके बारे में अगर बात करें तो इस फिल्म का जो प्रोडक्शन जो है ना वो बहुत बहुत ही अच्छा है। Hello everyone, स्वागत है आपका मैं और मेरा साथी में, मैं वरुण, और आज हम लोग बात कर रहे हैं आचार्य के बारे में। थंबनेल तो देख के आपको समझ में आ ही गया होगा। देखिए ये फिल्म ऑन द टॉप इसका अपना एक पॉलिटिकल एजेंडा है, ठीक है, इसका अपना एक पॉलिटिकल सेइंग है कि you know एक सेक्शन है पॉलिटिकल बिलीफ का जो ज़्यादा वैल्यू देते हैं रादर देन एनीवन एल्स, तो वो वो कंट्रोवर्शियल भी है और बहुत ज़्यादा डिबेटेबल भी है, तो उस पर नहीं जाएंगे, ठीक है। उसके लिए ऑलरेडी बहुत सारे लोगों ने बात करी है, तो I think उस पर बात करना बेकार है। Uh, मैं जस्ट एक film as a whole general के बारे में बात करूंगा। सबसे पहली चीज़ तो धर्मस्थली को जिस तरीके से इस फिल्म के अंदर दिखाया गया है, एक जो पूरा वर्ल्ड है जहाँ पे ये कहानी पूरी बन रही है, वो बहुत ही अच्छा है। मतलब इसका कोई ग्रैंडोर, कोई बाहुबली जैसा नहीं है, बट फिर भी उस सर्टन वर्ल्ड को जो दिखाने का, दर्शाने का, उसकी जो पास्ट स्टोरी है उस पूरी जगह की, भाई वो क्यों इतना पावरफुल है, वो जगह क्यों इतनी ब्लेस्ड है, वो बहुत ही अच्छा है। और दूसरा चीज़ जो इसके, जो फिल्म के अंदर जो मुझे मतलब बहुत, जिसकी वजह से I think मैंने ये फिल्म देखी, the the only reason मैंने ये फिल्म देखी, इस फिल्म का जो कैमरा है, लाइक पूरा जो सिनेमाटोग्राफिकल जो काम है डीओपी का, वो आपको सीरियसली आपके होश उड़ा देगा। इसका एक फ़ाइट सीक्वेंस है जहाँ पे चिरंजीवी जी का जो कैरेक्टर है वो आ, कुछ कह रहा है एंड then फिर उसके बाद लड़ाई हो जाती है। वो जो पूरा एक सीन है, मतलब मैंने कहा कि यार कितना प्यारा लग रहा है, लग रहा है जैसे कि मैं कोई, मतलब ऑब्वियसली कंपैरेटिवली अगर कहें तो लगेगा जैसे कि कोई हॉलीवुड फिल्म का कुछ हो रहा है। तो मतलब ये फिल्म अपने आप में एक बहुत अच्छी वैल्यू रखती है अगर आप पॉलिटिकल चीज़ें सारी हटा दें। स्टोरीज़ में हाँ कुछ थोड़ा बहुत है, मैं ये कहूँगा कि स्टोरी एक जगह पे बहुत ही बोर हो जाती है, बट वो ठीक है, मतलब I think इस तरीके की फ़िल्म को थोड़ा समय लगता है अपनी कहानी को you know बताने में, जताने में कि क्या हुआ, कैसे हुआ चीज़ें। तो फिल्म स्लो पेस्ड है, बट I think उसका अपना ही एक एक रीज़न है। एंड uh, एक और भी चीज़ मुझे थोड़ी सी अच्छी लगी। जो जो दो मेन कैरेक्टर्स हैं, जो दो मेन आई थिंक जो जो सोल है चिरंजीवी एंड रामचरण जी, दोनों के बीच का जो एक uh, एक रिलेशनशिप जो दिखाया था वो भी एक मुझे बहुत अच्छा लगा कि जस्ट because किसी की एक अपना वो पूरा काम ना कर पाया, करना चाहता था बट नहीं कर पाया, तो दूसरा आता है उसका काम वो पूरा करने के लिए, वो एक अच्छा था कि प्रोमिसेस केप्ट वाला जो एक चीज़ जो था। इनफैक्ट एंड का भी फिल्म उसको एक बहुत अच्छे से एक उसको एक उस फ्रेंडशिप को एक बहुत अच्छे से सैल्यूटेशन करती है। तो वो मुझे एक on a very subtle note मुझे बहुत प्यारा लगा। I think कि इस की मतलब दिखाने का जो तरीका था वो बहुत ही सुंदर था। एंड uh, हाँ, बाकी आप कमेंट सेक्शन में बताएं कि भाई आप क्या सोचते हैं इस फिल्म के बारे में, चाहे वो पॉलिटिकल हो चाहे वो कुछ भी हो। और हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें।